Hello everyone, welcome to All India Students Community. मैं All India Students Community में आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, कुछ दिनों पहले मैंने एक वीडियो डाला था, I think 30 से 35 दिनों पहले, और जिसके अंदर मैंने ये थंबनेल के साथ वीडियो डाला था, आ सकती है नई वैकेंसी, भरना पड़ सकता है दोबारा फॉर्म। बहुत सारे लोगों को मजाक लगा और लगा कि मैंने ऐसे ही वीडियो बना दिया है, कोई इन्फॉर्मेशन मेरे पास नहीं थी। ये 35 दिनों पहले का अपडेट है। बहुत सारे लोगों ने इसको लेकर मजाक ही बनाया था, मैं कमेंट्स भी दिखाता हूँ। और ये बोला था दोस्तों, अ, मैंने यहाँ पे लिखा था दोस्तों, यह एक अपडेट है रिक्रूटमेंट बोर्ड के अधिकारी के द्वारा बताई गई बातों के अनुसार है, क्योंकि मेरा बात हुआ था रिक्रूटमेंट सेल में, अच्छे से मैंने चीज़ें कंफर्म करती, उसी के आधार पर आपको बताया था। ठीक है, कुछ भाइयों ने, अ, उस पर कमेंट किए थे, विजय मिश्रा साहब ने बोला था मतलब कुछ भी, और, अ, रोहित चाहर साहब ने बोला था भाई सेंटर की वैकेंसी है, बार बार रीओपन नहीं होती है, स्टेट में हो जाता है। ठीक है, मतलब कुछ ऐसे ऐसे बहुत सारे कमेंट आए थे जो नेगेटिव थे। चलो वो तो कोई बात नहीं, क्योंकि ये चीज़ें झटका लगता है जब ऐसी चीज़ें होती है और जब आप दो दो साल से तैयारी कर रहे हो। ऐसा ही कुछ हुआ आज भी, और उसको लेकर मैं कुछ जानकारी और कुछ छोटी सी एक खुशखबरी भी देना चाहूँगा इसी वीडियो के तहत। तो दोस्तों, उसी के तहत मैं पहले अपनी जो वीडियो मैंने डाला था उसके तहत एक बार ये चीज़ें बताना चाहूँगा और फिर उसके बाद आज की न्यूज़ पे थोड़ा चर्चा करना चाहूँगा कि आपको परेशान होने का ज़रूरत नहीं है। इसीलिए मैंने बोला था, मुझे इस चीज़ का जानकारी एक से डेढ़ महीने पहला था, मैंने आपको, आपको अपडेट भी किया था आकर, लेकिन कुछ लोगों को वो चीज़ ठीक नहीं लगी। आप खुद सुन लीजिए मैंने क्या बोला था।
में जहां पर एप्लीकेशन वगैरह आप लोगों का सबमिट होता है, जहां पर आप लोगों का भर्ती रिक्रूटमेंट बोर्ड, वहां से थोड़ा सा न्यूज मिला है कि आप लोगों का जो हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल का ये जो भर्ती निकला था उसका एग्जाम अभी शायद ना हो। रीजन क्या है उसका कि आप लोगों का ये वैकेंसी, मतलब जो आप लोगों ने फॉर्म फिल किया है, ये रद्द कर दिया जाए। आप बोलोगे रद्द, हाँ, उसका कारण क्या है कि आप लोगों के लिए दोबारा से, आपको कुछ याद होगा एक डेढ़ महीना पहले एक न्यूज़पेपर में कटिंग आया था। अब उसको रद्द करके एक तरीके से क्या क्या करने वाले हैं, हो सकता है, मैं 100% श्योर नहीं हूं, क्योंकि जो, आ, मिला है रिक्रूटमेंट बोर्ड से थोड़ा मतलब जानकार है जिसने बताया है कि आप लोगों की ये वैकेंसी को रद्द करके वो दोबारा फॉर्म निकालने वाले हैं, कुछ वैकेंसीज को बढ़ाकर आप लोगों का पेपर कराया जाएगा।
तो आपने सुना होगा, ये मैंने आज नहीं, आप लोगों से पैत-, लगभग 40-45 दिन पहले मैंने आपको बता दिया था, और जिस पर लगभग 6000 के आसपास आप लोगों ने देखा भी था और उनको मैंने पहले ही सूचित भी कर दिया था। लेकिन मैं आज आपको ये क्यों सुनवा रहा हूँ और क्यों दोबारा से क्लैरिफाई कर रहा हूँ, उसका भी रीज़न है। एक बार ध्यान से देखिए, क्योंकि कुछ कमेंट्स ऐसे होते हैं जिनका आपको सोचना होता है अपनी ज़िंदगी के बारे में कि आगे क्या करना चाहिए। मैं उस पर बात करना चाहूँगा डायरेक्टली कि ये कोई नया नहीं है और आप लोगों को हताश या निराश होने की कोई ज़रूरत नहीं है। उसका भी रीज़न है, मैं दिखाता हूँ, एक मिनट वेट करिए।
दोस्तों, जब सुबह मैंने ये अपडेट डाला कि दिल्ली पुलिस हेड कांस्टेबल और दिल्ली पुलिस का जो असिस्टेंट वायरलेस ऑपरेटर है और हेड कांस्टेबल है, दोनों एग्जाम के मतलब जो दोनों फॉर्म निकले हैं वो कैंसिल हो गए हैं। उसके बाद बहुत सारे स्टूडेंट्स के मुझे नेगेटिव कमेंट्स मिले कि सर अब तो मन कर रहा है सुसाइड कर लूं। बहुत सारे, उनमें से बहुत सर थे, आ, सर मर गए, सारे मर गए, सारे रिक्रूटमेंट कैंसिल्ड और वैकेंसी कम, ये लोग बेरोजगार के साथ बहुत बुरा कर रहे हैं, इसलिए सुसाइड बहुत कर रहे हैं। तो ऐसे जब कमेंट्स आते हैं तो मेरा भी दिल दुखता है। बिल्कुल ऑब्वियसली आजकल बेरोजगारी बहुत ज़्यादा बढ़ी हुई है, दो सालों से लोग वेट कर रहे हैं, प्रिपरेशन कर रहे हैं और कितना वेट करें। ऊपर से जब ऐसी न्यूज़ मिल जाए कि यही तो आस था और मतलब इसमें सोच रहे थे इस बार सिलेक्शन ले लेंगे, फिर से एग्ज़ाम को कैंसिल कर दिया गया है। तो दोस्तों इतना भी निराश होने का ज़रूरत नहीं है, मैं आपको कंफर्म कर चुका हूँ इस चीज़ का, भर्ती आएगी और शायद आप लोगों को थोड़ा बहुत न्यूज़ मिला भी होगा। आप लोगों की जो ये भर्ती आने वाली है ये आप लोगों को देखने को मिल जाएगी मई तक। मई के लास्ट में आप लोगों को तीनों वैकेंसीज देखने को मिलेगी। मई के लास्ट में तीनों वैकेंसीज हेड कांस्टेबल का, चाहे वो आप लोगों का हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल हो, असिस्टेंट वायरलेस ऑपरेटर हो, प्लस इसमें एडिशनल जो है आप लोगों का ड्राइवर के पोस्ट पर भी पद निकलेंगे, जिसमें आप लोगों को हैवी लाइसेंस चाहिएगा, ठीक है, यानी कि आपको बस वगैरह चलाना आता हो, ट्रक वगैरह इस तरीके का, और अच्छे से आप उसमें एक्सपर्टाइज हो, तो आप लोगों के पास मौका होगा इस सिलेक्शन को लेने का। और जब ये निकलेगा ना, मैंने उसी वीडियो के अंदर ये भी बोला था जो मैंने अभी कटिंग सुनाई कि आप लोगों का पेपर सितंबर तक हो सकता है, उन्होंने बोला था, तो हो सकता है कि आप लोगों का पेपर हो सकता है, बोल रहा हूं मैं, सितंबर अक्टूबर में करा दिया जाए। तो अपना तैयारी छोड़ना नहीं है, आप लोगों को सभी को मौका मिलेगा, इस बात का गारंटी रखिएगा। मैं फिर से बोल रहा हूं, मेरी आज इस वीडियो को सेव कर लीजिएगा। आप लोगों ने अगर फॉर्म डाला है, आप लोगों को मौका मिलेगा, बिल्कुल भी घबराने का जरूरत नहीं है, आप सभी को मौका मिलेगा। आप लोगों ने फी पे कर रखा है, आप लोगों को सभी को मौका मिलेगा। जो ओवरेज हो गए हैं उनको भी मौका मिलेगा, उनको भी घबराने का जरूरत नहीं है, आपके पास वही मौका होगा, बस फॉर्म रीओपन होगा, कुछ नए स्टूडेंट्स उन फॉर्म को भरेंगे, लेकिन ऐसा नहीं है कि आप इस फॉर्म को नहीं भर पाएंगे। क्लियर है सभी को? तो घबराने का, नेगेटिव चीज़ें अपने मन में लाने का बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। आप जिस तरीके से तैयारी करते रहे हैं, तैयारी करते रहे, कंपटीशन थोड़ा और टफ हो जाएगा, लेकिन बस तैयारी मत छोड़ना, लगे रहो। और मैं ऐसे ही हर एक छोटी से छोटी आप अपडेट के साथ आपको अपडेट रखूंगा। चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए और आप लोगों के लिए फ्री ऑफ कॉस्ट दोबारा से मैं एकदम शुरुआत से चीज़ों को कवर कराऊंगा और क्लियर कराऊंगा, आप लोगों की एग्जाम की प्रिपरेशन कराऊंगा। ओके, thank you, जय हिंद, जय भारत।